हैं। एक कहा जाता है, संजीव भाई, मैं एक कांग्रेस के लीडर है सुभ्रांश शर्मा। सुभ्रांश भाई, दो चीजें हैं जो प्रेम शुक्ला कह रहे हैं कि हार के बहाने अभी से ढूंढ रहे हैं। जैसे पता होता ना कि हम एग्जाम में फेल होने वाले हैं, तैयारी पूरी नहीं है, तो हम सवाल उठा देते हैं, फिर कहते हैं देखो मैंने तो पहले ही कहा था। क्या ये है या वाकई आपको लगता है कि कुछ जो है इशू है? कांग्रेस पार्टी की तरफ से तो तीन बंदर, गांधी जी के तीन बंदर और लिख दिया गया कि चुनाव आयोग कितना निष्पक्ष है। सुभ्रांश, आपका टेक।
अमन जी, मैं ना कुछ देर से कुछ पढ़ने की कोशिश कर रहा था तो मुझे तीन बातें सरप्राइज वाली बातें दिखी।
अच्छा,
पहला ये है कि चुनाव आयोग के इतिहास में मैंने आज पहली बार, ये पहला इंसिडेंस है जो मैं देख रहा हूं कि चुनाव आयोग का प्रेस कॉन्फ्रेंस 14 तारीख को होता है और आचार संहिता 17 तारीख को लगता है। पता नहीं अगर और कोई पुराना रिकॉर्ड हो तो आप बताइएगा, क्योंकि आपके पास रिसर्च टीम बड़ी है, मेरे पास तो छोटी ही है। नंबर एक, मैं नहीं मानता, मैं मानता हूं चुनाव आयोग एक स्वायत्त संस्था, उसने अच्छा ही किया होगा, लेकिन कुछ सवाल हैं जो हिंदुस्तान के मन में है। नंबर वन। नंबर टू, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, जब दो राज्यों का चुनाव साथ होना है, दोनों का रिजल्ट किस दिन आएगा ये आपने पहले डिक्लेयर कर दिया, लेकिन आप इंतजार कर रहे थे शायद कि घटनाएं घटें, आप शायद इंतजार कर रहे थे कि आपकी अकाउंटेबिलिटी कम हो, आप शायद इंतजार कर रहे थे कि बड़े सारे रेड कारपेट डालकर मुझे फीता पत्थर काटना है, उसके बाद मुझे आदेश होगा तो मैं ये बात कहने जाऊंगा कि जी चुनाव अब शुरू होगा। लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है अमन जी, इंपॉर्टेंट इससे थोड़ा बड़ा है। मैं थोड़ा शुक्ला जी की बात को जवाब देना चाहता हूं। सर, आप राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, आपके बोले हुए शब्दों में आपकी थोड़ी जिम्मेदारी ज्यादा होनी चाहिए। कम से कम आप बातों को लाग लपेट करके तो मत कहिए। नरेंद्र मोदी जी ने ऐसा कब कहा था कि One Nation One Election, एक सिगुफा चलाया था। सर, 19 राज्यों में आपकी सरकार है, सारे सरकारों को भंग करिए और चुनाव करा लीजिए। आपके पास सर्वोच्च संस्था आपके पास है, लोकसभा राज्यसभा में बहुमत, और आप किसका इंतजार कर रहे हैं?
पहली बार कहा महाराज। तो जी आप याद कर लें, थोड़ा पढ़ लिख लिया करें तो
सर, जब आपने
आपके कितने
अच्छा रहेगा।
आधी रात को जीएस, एक मिनट शुक्ला जी, मैं अपनी पूरी बात कह लूं,
राज्यों में है? अच्छा, पूरा करने,
वो
हाँ मैं अपनी
सही बात है, पूरा पूरा
निर्वाचन निर्वाचन आयोग तय करता है
पूरी बात कह लूं, आधी
ओपनिंग स्टेटमेंट है, पूरा हो जाए,
निर्वाचन प्रक्रिया में।
रात को जब जी प्लीज सर, प्लीज सर, सुन लीजिए सर, सुन लीजिए।
पूरा हो जाए। सुभ्रांश बोलिए, पूरा हो जाए भाई, सही बात है। हाँ पूरा बोलिए, फिर मैं सवाल पूछूंगा। बोलिए बोलिए।
आधी रात को जब विपक्ष के सांसदों को आप पार्लियामेंट से बाहर निकालकर अपने बिल पास करा सकते हैं, तो sir one election one nation की पॉलिसी भी पार्लियामेंट से पास होनी है, करा लीजिए, किसने मना किया है?
अच्छा ठीक,
सर, एक सिगुफा नरेंद्र मोदी जी ने छोड़ा था क्योंकि उनको पता था कि मेरी खरीद बेच की सरकार है। अगर One Nation One Election चल रहा होता तो आज आपकी कर्नाटक में सरकार नहीं होती, One Nation One Election चल रहा होता तो मध्य प्रदेश में आपकी सरकार नहीं होती, One Nation One Election चल रहा होता तो नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में आपकी सरकार नहीं होती, One Nation One Election चल रहा होता तो महाराष्ट्र में आपकी सरकार नहीं होती।
तो सुभ्रांश, ठीक है सुभ्रांश, अब मैंने नहीं टोका, दो एक सवाल सुभ्रांश, एक मिनट सुभ्रांश, तो यानी कि एक चीज अच्छी है सुभ्रांश, यानी कि आप One Nation One Election के साथ है, Congress party One Nation One Election के साथ, ठीक?
सर ठीक है, आपने शगुफा छोड़ा, अच्छी बात है, सवाल ये नहीं है, मान लिया कि चुनाव आयोग एक स्वायत्त संस्था है, लेकिन अब, अब सवाल है कि जो करेगा चुन सर मैं तो स्वागत करता हूं। अभी प्रधानमंत्री जी, अ-, अमन जी, आपको प्रधानमंत्री जी सबसे ज्यादा देखते हैं, अभी आप आह्वान करिए, सुनिए ना सर, सुन तो लीजिए, अभी आह्वान करिए सारे अपने 19 राज्यों का इलेक्शन खत्म कर दे।
नहीं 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 नहीं, One Nation One Election के साथ है, हाँ या ना? एक मिनट सुनिए ना सुभ्रांश, सुभ्रांश एक मिनट ना, नहीं नहीं रुकिए ना, एक एक करके देखिए, देखिए सैद्धांतिक रूप से एक काम करते हैं ना, मुझे बहुत अच्छी लग रही है डिबेट, एक मिनट सर, सैद्धांतिक रूप से bjp और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है One Nation One Election, क्या सैद्धांतिक रूप से कांग्रेस पार्टी इस आइडिया को सपोर्ट करती है One Nation One Election, हाँ या ना?
सर देखो, देखिए वन लाइन, एक लाइन बात समझिए, अगर देश का पैसा बचता है और सु-, अरे सर सुनो ना, मैं ना एक अमन जी, मैं ना फिजिक्स का स्टूडेंट, नहीं नहीं सुन, मैं सुनिए तो सही, मैं कोई फिजिक्स का स्टूडेंट तो हूं नहीं कि हाँ ना एक जवाब में आंसर दूंगा, मैं राजनीतिक शास्त्र का विद्यार्थी हूं।
मैं हाँ या ना करना है, लाइन मत बोलिए, हाँ या ना करना है, लाइन मत बोलिए पूरा। अरे भाई अभी तो आप सपोर्ट कर रहे थे, इतनी जल्दी बैकआउट हो गए आप तो सर, अभी तो सपोर्ट कर रहे थे आप।
नहीं नहीं, मैं अभी भी, अरे मैं क्या कह रहा हूं सुन तो लीजिए, अरे अमन जी सुनिए ना भाई प्लीज, मैं बोल लूं अपनी पूरी बात, मैं अभी भी सपोर्ट कर रहा हूं। मेरे कहने का मतलब यह है कि जब आप पिछले 8 सालों से विपक्ष को पार्लियामेंट से बाहर निकालकर ही अपने सारे bill pass करा रहे हो, तो आप करा कर अनाउंस करिए ना भाई, किसने मना किया है?
Congress party one nation one election को, One Nation One इलेक्शन का सपोर्ट करती है। बस एक minute, Congress party One Nation One Election का सपोर्ट करती है, बोल दीजिए एक बार सुभ्रांश भाई।
अब मैं कह रहा हूं आप निकाल के कराइए, किसने मना किया है?
आप सुभ्रांश, सुभ्रांश ऐसे नहीं, रुकिए ना, देखिए ना एक मिनट, रुकिए ना, रुकिए ना सुभ्रांश, सुभ्रांश एक मिनट।
आज आप सुनिए, आज आप स-, आपके
सैद्धांतिक रूप से bjp इसके पक्ष में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा कि बहुत समय बर्बाद, पैसे की बर्बादी होता है, ठीक है। चुनाव आयोग पर बार बार सवाल उठते हैं, अभी चुनाव आयोग पर होता है, चुनाव से पहले, चुनाव के बाद ईवीएम पर सवाल, अभी आपको लोग ईवीएम पर भी उठाएँगे। और इतिहास की बात करेंगे तो सुभ्रांश हमेशा वो, आप लोकतंत्र का इतिहास उठाकर देख लीजिए, हमेशा हारने वाली पार्टी सवाल उठाती है, हमेशा, मतलब जिसने भी सवाल उठाए वो हमेशा चुनाव के बाद हारा है। तो ये भी बहुत बड़ा इत्तेफाक है। एक भी बता दीजिए, हारने वाली पार्टी सवाल उठाती है चुनाव आयोग पर और ईवीएम पर, चुनाव के बाद जो हारती है फिर देखते हैं उसने सवाल उठाया था, कभी हुआ नहीं। नंबर एक, अगर हुआ, अगर, अगर उल्टा हुआ तो फिर उसने चुनाव रिकॉल नहीं किया। बट मेरा सवाल है Shubhransh, One Nation One Election क्या कांग्रेस पार्टी सपोर्ट करती है, हाँ या ना?
नहीं नहीं एक मिनट, सवाल उल्टा आप पूछ रहे हैं, One Nation One Election क्या bjp ला रही है?
अरे सर इतना मुश्किल सवाल थोड़ी ना है सर।
सवाल ऐसे होना चाहिए। हम, नहीं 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 aman chopra देखिए, देखिए बात सुनिए भाई ध्यान से, नहीं नहीं एक मिनट, एक मिनट, नहीं नहीं आप सुनिए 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए सुनिए सुनिए, आप सुनिए एक सेकंड, एक सेकंड, अरे रुक तो जाइए प्यार, अरे एक मिनट रुक जाइए, नहीं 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 रुक जाइए, नहीं नहीं रुक जाइए, आप सवाल उल्टा कर रहे हैं।
अरे ये क्या बात होती है भाई, आप सपोर्ट करेंगे, इतनी जल्दी एक्सपोज नहीं होना चाहिए सुभ्रांश भाई, आप सीजन पॉलिटिशियन हैं, आप शानदार प्रवक्ता हैं, अच्छा बोलते हैं, इतनी जल्दी एक्सपोज हो जाएँगे तो अच्छा नहीं लगेगा।
सवाल उल्टा ये होना चाहिए कि क्या Bharatiya Janata party One Nation One Election ला रही है?
अरे भाई,
ला रही है तो पार्लियामेंट में पास करे और इंप्लीमेंट करे।
अरे लाएगी तब जब सर कंसेंसस होगा ना, कंसेंसस होगा तब लाएगी ना सर।
भाई एक मिनट भाई, एक सेकंड सुन तो लीजिए सर, सुन तो लाइए सर, सुन तो लीजिए, एक मिनट सुन तो लीजिए, मैं अरे भाई मैं बिल्कुल सपोर्ट करता हूं, एक सेकंड अमन जी, मैं बिल्कुल सपोर्ट करता हूं, लेकिन हाँ सुन लीजिए, सुन लीजिए, लेकिन ये प्रधानमंत्री जी ने ना का एक आदत है, उनको करना कुछ नहीं है, वो सत्ता में रहकर कहते हैं विपक्ष वाले काम करें, तो भैया हम तो करने के लिए बने ही है, आप सत्ता में रहकर भी तो कुछ कर लीजिए।
आप सपोर्ट करते हैं हाँ या ना? कंसेंसस होगा, पार्टियाँ सारी लोकतंत्र में एक साथ, तो वन नेशन वन इलेक्शन को कांग्रेस पार्टी सपोर्ट करती है, आप नहीं सर, कांग्रेस पार्टी। हाँ जी, हाँ जी, जी जी, ठीक है, ठीक है, ठीक है ठीक ठीक है
बातें आप पूरी दुनिया की करते हैं, एथिक्स सारी दुनिया की बात करते हैं, लेकिन करते कुछ है नहीं।
ठीक है। संजीव भाई, अब मैं एक मिनट, प्रेम शुक्ला जी एक मिनट आपके पास आ रहा हूं, लेकिन संजीव भाई आपसे एक सवाल है। अभी मतलब अब चुनाव आयोग पर भरोसा है या नहीं है? क्योंकि कल को नतीजे आएंगे, क्योंकि पंजाब जीते आप लोग दिल्ली, और यही चुनाव आयोग था सर, बार बार सवाल उठता है तो जीते तो हम, हारे तो ईवीएम।
देखिए
अब अभी तो चुनाव से पहले आयोग पर सवाल और हारने के बाद ईवीएम पर सवाल होता है। भरोसा है या नहीं है संजीव भाई?
अमन
बस इतना बताइएगा, चुनाव आयोग पर भरोसा है या नहीं है संजीव भाई?
अमन भाई, हम कोई ऑब्जेक्टिव एग्जाम नहीं दे रहे हैं, कंटेक्स्ट को समझना बहुत जरूरी है। आप जब हमें चुनाव की बात कर रहे हैं, आप चुनाव परिणाम पे आ जाते हैं। कोई नहीं कह रहा है चुनाव परिणाम कोई electioncommission के हाथ में, bjp के हाथ में नहीं है। डेमोक्रेसी में जनता के हाथ में है। लेकिन जो संस्था चुनाव करा रही है, क्या वो पक्षपात नहीं कर रही?
संजीव भाई मैं बीच में नहीं टोकता, इसका मतलब एक मिनट संजीव भाई एक मिनट, तो मुझे वादा करके जाइए आज मेरी डिबेट में, अमन जी ईवीएम पर भरोसा है, नतीजों के बाद ईवीएम पर सवाल नहीं उठाएंगे, बोल सकते हैं आप?
क्या वो निष्पक्ष है? गजब बात है, गजब बात है। जब मैं, मैं अभी आप दो, दो फिर दूसरे सवाल आपने दाग दिया। पहला सवाल जो आपने पूछा था आप उससे डेविएट हो गए। पहला सवाल आपने क्या कहा कि electioncommission क्या बायस्ड है, क्या, क्या पक्षपात कर रही है, क्या आपको भरोसा है?
आपको भरोसा है या नहीं है?
हमें, हमें देखिए, मैंने आपको पहले ही कहा कि यही सवाल जब इलेक्शन कमिश्नर को पूछा गया तो इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि your action speaks louder than your voice, कि हमारा, हमारा जो काम है वो बता रहा, बता देगा कि हम बायस्ड है या नहीं है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल
तो आपका काम ये बता रहा है कि आप, आप बायस्ड हैं, आप पक्षपात कर रहे हैं।
ठीक है।
क्यों कर रहे हैं? कि एक ही समय में जब इलेक्शन रिजल्ट आना था तो आपने प्रधानमंत्री को, भारतीय जनता पार्टी को स्पेस दिया गुजरात में, प्रधानमंत्री दौरा करे, जाके चुनावी घोषणा करके आए। जब चुनावी घोषणा खत्म हो जाए तब आप चुनाव कराएं।
तो अब भरोसा है या नहीं आयोग पर सर? संजीव भाई भरोसा है या नहीं आयोग पर?
तो इसका मतलब यह है कि चुनाव आयोग चुनाव कैसे, कैसे करें, कैसे करें जब आप ये, जब आप, आप, आपका एक्शन ये बता रहा है कि आप बायस्ड है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है, ठीक है।
देखिए, मैं एक बात बता दूं, फिर इतिहास समझना बहुत जरूरी है और मैं हमेशा मानता हूं।
अगर कल नहीं, सर एक मिनट रुकिए ना, एक मिनट रुकिए ना।